Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं tandoori चिकन। जी हाँ, वो भी घर के घर में। मैं इजी ट्रिक टिप्स और ट्रिप्स के साथ आपको बताने वाली हूँ इसको कैसे हम बना सकते हैं, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। और अगर मेरे चैनल पे आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करिए। तो चलिए हम देखते क्या क्या लगेगा। यहाँ पे हमने लिया है दो चम्मच दही। हमने ये कप दही लिया हुआ है। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, दो चम्मच बेसन, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच tandoori चिकन मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हमने गरम मसाला लिया हुआ है। अब इसमें हमने एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड की हुई है और इसमें लास्ट में हम जो है इसमें डालने वाले चिकन मसाला और नमक स्वाद स्वादानुसार। नमक आप आपके चॉइस के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये मसालों को जो है दही के साथ हमको अच्छे से मिक्स करके लेना है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है और सारे सामान करीब करीब हमारे घर में रहता है। तो देखिए एकदम बहुत ही बढ़िया बनता है। इसमें हम फूड कलर नहीं यूज़ कर रहे, ऑप्शनल है। अगर आपको tandoori चिकन मार्केट में जैसे लाल कलर दिखता है वैसे आपको चाहिए होगा तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, बट मैं पर्सनली फूड कलर नहीं यूज़ करती हूँ। उसके बिना भी चिकन को बहुत बढ़िया और प्यारा कलर आता है। तो देखिए इसको ऐसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम जो है एक चम्मच तेल ऐड करेंगे और फिर से उस मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखो ऐसे अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब ये हमने चिकन ऐसे मार्केट से ख़रीद के लाया हुआ है। ऐसे आप चिकन शॉप में जाएंगे तो ऐसे कट करके दे देता है। फुल कंप्लीट एक अक्खी मुर्गी ली हुई है हमने। ये करीब एक किलो चिकन है। अब इस मसाला एक किलो के चिकन के लिए परफेक्ट मेजरमेंट से बनाया हुआ है। अब ये जो है मसाला हम चिकन को अच्छे से लगा लेंगे, पूरा अंदर से बाहर से हर कट्स में अच्छे से आपको स्प्रेड करके लगाना है। जितना अच्छे से आप इसको लगाएंगे मसाला, अंदर तक उसका स्वाद उतरता है। तो देखिए ऐसे हम अच्छे से स्प्रेड कर रहे हैं।
और इसको अच्छे से हम ऐसे मैरिनेट करेंगे। करीब इसको हमको जो है मैरिनेट करना है। अगर आपको सुबह बनाना है तो आपको रात को ही मैरिनेट करके रखना है और अगर शाम को बनाना है तो आप सुबह मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं। जितना ज़्यादा टाइम आप मैरिनेट करके रखने के रखेंगे, उतना अच्छा चिकन को फ्लेवर आता है, प्लस वो चिकन उतना अच्छा सॉफ्ट बनता है। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप मार्केट से जो इतना महंगा ख़रीद के लाते हैं, वो कम से कम खर्च में आप घर के घर में बना सकते हैं और बहुत ही बढ़िया बनता है। और जो वो तंदूर का स्मोकिंग फ्लेवर आता है, वो स्मोकिंग फ्लेवर कैसे आएगा, ये भी मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ तो वीडियो पूरा देखिए। कोई भी स्टेप स्किप मत कीजिए, परफेक्ट बनाया हुआ है हमने। तो देखिए ऐसे मैंने चिकन को बढ़िया से कोट करके लिया हुआ है। अब इसको हमने दो घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दिया था। आप ओवरनाइट रखोगे तो और ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमने एक मोटे तले का बर्तन लिया हुआ है, उसमें दो चम्मच हमने तेल डाला हुआ है। आप इसमें तेल की जगह घी या घी या बटर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने ऑयल यूज़ किया हुआ है। तो अभी ऑयल हल्का सा गर्म हो गया है, अब इसमें हम ये चिकन डाल देंगे। बहुत ही टेम्पटिंग बनता है, मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। अब इसमें जो मैंने मसाले डाले हुए हैं, आप आपके हिसाब से, आपको अगर स्पाइसी ज़्यादा पसंद होगा तो आप थोड़े और एक्स्ट्रा ऐड मसाले कर सकते हैं, बट ये इतने मसालों से आपको मार्केट जैसा टेस्ट मिलेगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए ऐसे हमने बढ़िया से ऐसे मुर्गी को अंदर डाल दिया है और इसको ढक के हम करीब जो है मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। एकदम लो फ्लेम पे नहीं पकाना है हमको, इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। अब करीब 10 मिनट पे हम तक हम एक साइड तक पकाएंगे। तो देखिए अभी 10 मिनट हो गए हैं, अब हम इसकी साइड जो है उसको पलटी करेंगे। अब ऐसा हमको पलटी कर करके देखिए कैसे सुंदर गोल्डन कलर आ गया एक साइड से। तो ऐसे हमको दूसरी साइड पका के लेना है। ऐसे हम घुमा घुमा के चारों तरफ से इसको पका लेंगे। तो देखिए ऐसे हम इसको फिर से एक पाँच सात मिनट के लिए रख रहे हैं। अब देखिए वापस से मैं आपको ओपन करके दिखा रही हूँ, करीब सात मिनट हो गए हैं और वापस हम इस चिकन को जो है टिल्ट करने वाले हैं, दूसरी तरफ पलटी करने वाले हैं। तो देखिए कलर कितना सुंदर आया है, एकदम कट्स के ऊपर गोल्डन कलर इतना सुंदर आया है, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। बट अभी भी ये हुआ नहीं है, अभी भी इसको और 10 से 15 मिनट लगेंगे। तो देखिए ऐसे हमने दूसरी तरफ से भी सेक लिया है। हर तरह से हमको, हर साइड से हमको दस, दस मतलब पाँच से सात मिनट तो कम से कम आपको पका लेना है। तो देखिए ऐसे हमने इसको पका लिया है। अब चिकन थोड़ा सा उसका पानी भी छोड़ती है, तो देखिए ऐसे हमने इसको फिर से ढक के एक पाँच मिनट के लिए हमने रख दिया है। अब ये बढ़िया से सब साइड से पक गया है। देखिए एकदम बढ़िया से सब साइड से अच्छे से पक गया है, कलर भी इसका अच्छा है। देखिए मैं तोड़ के देख रही हूँ कि ये चिकन गल गया है क्या। तो देखिए ये चिकन लूज़ हो रहा है, मतलब निकल रहा है, इसका मतलब है ये ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा पक चुका है। तो अभी हम गैस को कर देंगे बंद। और अभी ये देखिए मेरे पास ऐसे पापड़ सेकने वाली जाली है, उसको मैंने बर्नर के ऊपर रख दिया है और इसको जाली को मैंने तेल से ब्रश किया हुआ था। अब जो चिकन हमने बनाया हुआ है उसमें स्मोकिंग फ्लेवर लाने के लिए अब इसको हमको ये ऐसे गैस पे रखना है। बिना तंदूर बिना ओवन के भी आप उतना ही बढ़िया tandoori chicken बना सकते हो जितना मार्केट में मिलता है। ऐसा करने से उस चिकन को पूरी तरह से जो है स्मोकिंग, वो जो भुना भुना सा फ्लेवर आता है ना, वो ये टेक्निक के वजह से आता है। तो हम जो है इसको चारों तरफ से वापस एक दो दो मिनट, ज़्यादा देर नहीं रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा। दो दो मिनट हमको हर तरह से इसको सेक के लेना है ताकि हर तरफ में वो भुना सा फ्लेवर आ जाए। तो देखिए बहुत ही सुंदर कलर आया हुआ है। अब इसको जो है हम ऑयल से ब्रश करेंगे। ऑयल से ब्रश आपको इसके लिए करना है ताकि चिकन ड्राई नहीं हो, चिकन का टेक्सचर सॉफ्ट ही रहना चाहिए। इसके लिए आपको पूरी तरह से तरफ से जो है ब्रशिंग करके लेना है। अब इसकी फ्लेम भी मैंने मीडियम रखी है, ये भी अगेन हाई फ्लेम पे नहीं करना है। हाई फ्लेम पे करोगे तो ऊपर का क्रस्ट जल जाएगा। तो देखिए अभी वापस हमने साइड चेंज किए हैं और उधर भी हम ऐसे ब्रश की मदद से तेल लगा के ले रहे हैं। तेल लगाने से उसमें ग्लेज आती है और स्मोकी फ्लेवर और एनहांस होता है। देखिए ऐसे धुआँ दिख रहा होगा आपको, तो ये धुआँ उसी का रिसेंबल है कि आपका जो चिकन है वो बढ़िया से भुन रहा है। तो देखिए कितना सुंदर और डिलीशियस रेसिपी आप घर के घर में बना सकते हैं और वो भी कम से कम खर्च में। तो वीडियो अगर आपको लाइक अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। देखिए हमने गैस बंद कर दिया और मैं आपको चिकन का क्लोज़अप व्यू दिखा रही हूँ। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए D J cakes and vlogs. Thank you, bye.